न्यूस ऐटीन इंडिया के मन मुताबिक नहीं है ये बड़ी खबर सुन लीजिए अब तक जो नतीजे आए उसमें सबसे ज्यादा उन उम्मीदवारों का बोल बाला है जो इम्रान खान के समर्थन से मैदान में उतरे हुए हैं जो इम्रान खान की पार्टी तहरी के इंसाफ से जुड़े हुए हैं ज और आकड़े आपको देखने चाहिए नवाज शरीफ की पार्टी को 50 सीटों पर जीत हासल हुई है बिलावल भुट्रों की पार्टी 40 पर और अन्य के खाते में 8 सीटे इस वक्त पाकिस्तान नाशनल सेमली में 173 सीटों पर ये इस वक्त मुकाबला 75 सीटों पर इम्रान के स तमर्थकों ने जीत दर्ज की है तो शरीफ की पार्टी दूसरे नमबर पर इस वक्त दिखाई दे रही है और इसलिए हर कोई ये कह रहा है कि जो सेना चाहती थी क्या बाकी वो नहीं हुआ नवाज शरीफ की पार्टी PML नून ने 50 सीटे अब तक जीत ली है और बिलावल भुट्टो की पार्टी PPP ने 40 सीटों पर जीत दर्ज कर ली है जैसा मैंने आपको बताया ये तीन तस्वीरे टेलेविजिन स्क्रीन पर आपके सामने आला कि जो तीसरी तस्वीर है उसमें आपको तौकीर रजा नजर आ रहे हैं तीन तस्वीरे माफी चाहती हूँ दो तस्वीरे पाकिस्तान से थी और इस वक्त आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में भी चाहे वो हल्दवानी हो चाहे वो उत्तर प्रदेश में बुल्डोजर का आक्शन हो तौकीर रजा बार-बार ये कह रहे हैं कि मैं गिरफ्तारी दूँगा उस बड़ी खबर पर हम जाएंगे लेकिन फिलाल आपके सामने जो पाकिस्तान से जुड़ी हुई खबर आ रही है वो यही है कि वहाँ बहुत बड़ा खेला हो गया है पाकिस्तान नाशनल असेमली में इस वक्त अगर सबसे ज्यादा जीत का पर्चम लहराता हुआ कोई चहरा नजर आ रहा है तो वो इंडिपेंडन्ट कैंडिट्स हैं जो समर्थन लिये हुए हैं इमराम खान का इमराम खान इस वक्त जेल में बंद है नवाज शरीफ जब आ टू लेकिन ये आई लव यू टू इस वक्त आकडों में तब्दील होता हुआ नजर नहीं आ रहा है हमारे साथ रक्षा विशेशग्य करनल आरेसन सिंग साहब जुड़ चुके हैं और पाकिस्तान से राज़ुतिक विशलेशक कमर चीमा इस वक्त इसलामाबाद से हमारे स चालीस पर और अन जो है वो आठ पर जी बहुत शुक्रिया देखें ये बिल्कुल इसी वक्त जो आप बात कर रही है ठीक है को पचातर के करीब पाकिस्तान तरीक इनसाफ है पचास के से ज़्यादा मुस्लिम लिग नवाज है और चालीस के करीब जो है वो पीपल्स पार् है लेकिन क्या सिच्विशन बिल्ड होती है क्या पीपल्स पार्टी और इंडिपेंडेंट्स आपस में मिल जाते हैं क्या बंता है आगे आने वाले दिनों में ये भी चीज़ें देखने की हैं लेकिन ये कन्फॉर्म नहीं है अभी तक जी आप यह कह रहे हैं कि बाकी सब एक तरफ है और इमरान खान एक तरफ नजर आ रहे हैं है ना लगता तो यह लगता तो यह इसका मतलब यह कि जो कहा जा रहा था कि सेना चाहती है कि नवाज शरीफ एक बार कुर्सी पर काबिस हो जाए वो होता हुआ भी नहीं दिख रहा है नहीं अवाम ने उनको इतने व कितनी सीट्स ले सकती है 20 25 30 40 कितनी लेती है और इंडिपेंडेंट्स जो के तहरीके इंसाफ के हैं वो कितने बनते हैं यह सो पॉलिंग स्टेशन है उसका रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा अभी तो अभी रिजल्ट पूरे नहीं आए मेरा ख्याल अगले दो गेंटे म करनल आरसन भी हमारे साथ जुड़े हुआ है अब करनल सिंग यह हुआ क्या है मतलब तस्वीर दिख रही थी कुछ और निकल गया कुछ और अब आएगा आगे क्या कोई नहीं जानता है ने मैं चीमा जीके साथ बिलकुल सहमत हूँ यह कोईलेशन गर्मेंट बनेगी और यह जान ले कि इनकी जो एलेक्शन्स जो है वो मुझे इस बात में कोई हिचक नहीं है कहने में कि वो बाहर से स्क्रिप्टिड होती है और इनका बिलकुल साफ है कहना कि यह कोईलेशन सरक दूसरी बात क्या है कि यह जो इंडिपेंडेंट के रूप में जो जीते हैं पीटी आई के लोक अब बाजार खुल जाएगी थोड़े देर के बाद लिया का रुबिया जी और आप देखेगा कि अब बाजार में खरीद फरोख वहां पे शुरू हो जाएगा तीसरा चीज मैं यह भी बोल दूँ कि देखे मैंने किताब लिखी है दे मिलिटरी फैक्टर इन पाकिस्तान हां और मुझे मुझे तमाम एलेक्शन का स्मरण है लेकिन चीवा साहब मेरी बात से सहमत होंगे कि आज तक मैंने ऐसे इतना बड़ा वेव जब मैं रिलेटिव टॉम्स में ब इमर भाई मतलब किसी नेता के लिए पाकिस्तान में नजर नहीं आई है इन फाक्ट कहते हैं कि अगर सेना चाले तो पत्ता नहीं हिलेगा लेकिन यहां पर मनना पड़ेगा कि इम्रान ने वो सब जूट साबद कर लिया देखेंजी इसमें कोई शक नहीं है इमरान खान का जो नेरेटिव है जो बियानिया है वो इंतहाई पॉपुलर है और जैसे मैंने पहले कहा कि उनका नेरेटिव एंटी इस्टाबलिश्मेंट है एंटी यूएस है और रिलिजिस नैशनलिजम की वो बात करते हैं और वो इ पाकिस्तान के अंदर एक तासुर है इस हवाले से जो मजभी सियासी जमाते थी उन्होंने एक महौल बनाया हुआ है एंटी वेस्ट और इस तरह की चीज़ों का सो इमरान खान ने उसको कैश की है नॉर्मली अगर देखा जाए तो पाकिस्तानी लोगों ने इमरान खान को लिए वोट नहीं किया कि उन्होंने बड़े डिवल्मेंट के काम किये हैं यहां वह बड़ा क्यों हिस्टओरिकली पाकिसान की एकॉनिमिकों कार पड़ें लोग उनको वोट इसलिए रहे हैं कि बातों कि वजया से सो पाकिस्तान की जो अवाम की यước को बहूंड है और पाक कि development की बात कैसे करें पहले इतना जो गड़ा यहां पर खोदा गया है पहले वो तो भर देना आदमी उसके बाद आप पुल की बात करेंगे ब्रिज की बात करेंगे सड़क की बात करेंगे अभी तो गड़े में है पूरी की पूरी जमूरियत और यह मुझे आपको बतानी की जरूरथ नहीं है आप खुद यह मानते हैं कि वहां हर बार general elections फोते हैं हर बार वहाँ पर आम पहला जो ऐसे होते हैं कि आम जो आवाम है उसके साथ धोका होता है तो ऐसे में अगर इमरान को पसंद कर रहे हैं तो नोग़े हैं क्या वो भरोसा है बात यह नहीं है कि देखे हर दफ़ा जब इमरान खान आपोजिशन में होते हैं तो वो कहते हैं जी दूसरों ने लेक्शन चोरी किये अभी जब वो आपोजिशन में होंगे तो वो कहेंगे दूसरों ने लेक्शन चोरी किये मैं इस सेंस में ये कह रहा हूँ कि कोई भी पुलिटिकल पार्टी पाकिस् कि जिर्फ और सिर्फ तीन चार चीजों पर जिसके मैंने जिकर किया है कि वह एक अटी स्टेबलिश्मेंट बिया उन्हों ने लिया और वो कहते थे कि अमरीका और फौज ने मुझे मिलके निगाला है यह जो एक कॉंस्पिरेसी थेरी यह कॉंस्पिरेसी थेरी है जिसको वो प्रूव करना चाहते थे लेकर लोगे कमर आप यह कह रहे हैं कि उन्होंने एक नारेटिव बना दिया है परसेप्शन क्रियेट कर ल झाल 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 झाल